सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। श्रीलंका के खिलाफ तीन वनडे मैचों की सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया गया है। इस टीम में सबसे बड़ा सरप्राइज है विराट कोहली का टीम में शामिल न होना। दरअसल कोहली ने पिछले दिनों ही कुछ समय के लिए क्रिकेट से आराम लेने को लेकर बातें कही थी और साथ ही कहा था कि वह रोबोट नहीं है। बहरहाल बीसीसीआई ने विराट कोहली को आराम करने के लिए अवसर दे दिया है। ऐसे में विराट कोहली की जगह टीम की कप्तानी रोहित शर्मा करेंगे। रोहित ने आज तक एक भी मैच में टीम इंडिया की कप्तानी नहीं की है। आईपीएल में मुंबई इंडियंस के कप्तान के तौर पर रोहित अपनी टीम को दो खिताब जीता चुके हैं। ऐसे में वह टीम इंडिया का अस्थायी कप्तान बनते हुए कैसे निर्णय लेते हैं, ये देखना खासा दिलचस्प होगा। वैसे रोहित के सामने इस दौरान सबसे बड़ी चुनौती नंबर तीन पर किसी सेट बल्लेबाज को चुनने को होगी, खास तौर पर तब जब विराट कोहली टीम में नहीं है। ओपनिंग की जिम्मेदारी तो शिखर धवन और रोहित शर्मा संभालेंगे, लेकिन तीसरे नंबर की जिम्मेदारी एम एस धोनी को दी जा सकती है। रोहित शर्मा ने अपनी पिछली press conference में बताया कि भारतीय टीम के सीनियर खिलाड़ियों को नीचे खिलवाना भारतीय टीम की परफॉर्मेंस पर असर करता है। वैसे देखा जाए तो भारतीय टीम में अभी सबसे सीनियर तो एम एस धोनी हैं। इसी वजह से उन्हें रोहित शर्मा विराट कोहली की जगह तीसरे नंबर पर भी खिला सकते हैं। रोहित शर्मा अपनी टीम के चौथे नंबर की प्रॉब्लम से भी वाकिफ हैं। इसी वजह से रोहित धोनी को चौथे नंबर पर भी खिला सकते हैं। अब देखते हैं रोहित शर्मा क्या सोचते हैं और एम एस धोनी को किस जगह पर खेलने के लिए बुलाते हैं। भले ही विराट कोहली टीम का हिस्सा न हो, लेकिन टीम इंडिया के पास अच्छी संतुलित टीम है, जिससे टक्कर लेना श्रीलंका के लिए कतई आसान नहीं होने वाला है। तो दोस्तों, आपके मुताबिक एम एस धोनी को किस नंबर पर खिलाना चाहिए, यह हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।